चलिए आज की बाबा की मुरली देखते हैं। ये मुरली रिफाइन स्थिति की पहचान पर है और मुरली की डेट है बारह छः और सेवेंटी टू। तो बाबा कहते हैं कि जैसे साइंस रिफाइन होती जाती है, ऐसे अपने आप में साइलेंस की शक्ति या अपनी स्थिति रिफाइन होती जा रही है। साइंस हम देख रहे हैं दिन ब दिन, जो उसकी रिसर्च है जो आ, समय के साथ रिफाइन होती जा रही है ना। और बाबा कहते हैं कि साइंस तो अपना काम कर रही है, रिफाइन होती जा रही है, महीन होती जा रही है, मगर आपकी स्थिति जो है, साइलेंस की शक्ति, वो भी रिफाइन होती जा रही है। जब रिफाइन चीज होती है तो उसमें क्या-क्या विशेषता होती है? कोई चीज बहुत फाइन, बहुत रिफाइंड है तो उसमें क्या विशेषता होती है? क्या, क्या समझते हैं, क्या विशेषता रहती है? हम्म? सूक्ष्म होती है और क्लैरिटी एंड प्योरिटी। जी, क्लैरिटी। तो बाबा कहते हैं कि जब रिफाइंड चीज जो भी होती है उनकी क्वांटिटी भले कम होती है, लेकिन क्वालिटी पावरफुल होती है। हम्म, जितना ज्यादा रिफाइन, उसमें हम देखते हैं कि क्वांटिटी कम हो जाती है और क्वालिटी पावरफुल हो जाती है। जो चीज रिफाइन नहीं होगी उसकी क्वांटिटी ज्यादा और क्वालिटी कम होगी। रिफाइन नहीं होगी तो उसकी क्वांटिटी ज्यादा होगी और क्वालिटी कम होगी। कोई दवाई भी होती है ना, कोई मेडिसिन है, बहुत पावरफुल है, जो बीमारी है उसको ठीक करने के लिए बिल्कुल अम, उसमें सारे उसके इंग्रेडिएंट्स मौजूद हैं तो क्या बोलते हैं कि इसको मतलब आधी ही खाना ना, एक ही खाइएगा दिन में, दो दो बार तीन बार नहीं, क्योंकि वो बहुत पावरफुल है ना, रिफाइंड है उसके अंदर सब, तो इसलिए ज्यादा नहीं लेना पड़ेगा, बिल्कुल कम। तो बाबा कहते हैं रिफाइन नहीं होगी तो क्वांटिटी ज्यादा हो जाती है, क्वालिटी कम हो जाती है। तो यहाँ भी जब भी जबकि रिफाइन होते जाते हैं ना, यहाँ भी आत्मा रिफाइन होती जा रही है, तो कम समय, कम संकल्प, कम एनर्जी में जो कर्तव्य होगा वो सौ गुना होगा और हल्कापन भी हो जाता है ना। तो यहाँ पर भी स्थिति जैसे रिफाइन होती है तो समय भी कम लगता है ना, संकल्प भी कम, और कम एनर्जी में ही कर्तव्य हो जाता है। और उसमें सौ गुना जो कर्तव्य है उसमें परफेक्शन भी होगा और हल्कापन भी। और हल्केपन की निशानी होगी ना, हल्केपन की निशानी होगी वो कभी नीचे नहीं आएगा, ना चाहते भी स्वतः ही ऊपर स्थित रहेगा ना। हल्केपन की निशानी क्या है कि वो नीचे नहीं आएगा ना, ना चाहते हुए भी हमेशा ऊपर ही, हाँ, हल्का ही रहेगा। ये है रिफाइन क्वालिफिकेशन। तो अपने में ये दोनों विशेषताएं अनुभव होती जाती हैं ना, अपने में आत्मा में ये दोनों विशेषताएं अनुभव होती जाती हैं। भारी होने के कारण मेहनत ज्यादा करनी होती है ना, भारी होने के कारण मेहनत ज्यादा करनी होती है ना। अब इसका मतलब हम समझे कि अगर हम कोई हल्का है तो मेहनत नहीं करेगा तो हम मेहनत करना ही छोड़ दें, तो ऐसा नहीं। हमको ऑनेस्टली चेक करना है हमारी स्थिति क्या है ना, और फिर उस हिसाब से उस हिसाब से फिर ऑनेस्टली एफर्ट करना है ना। अगर ज्यादा काम की जरूरत है तो ज्यादा एफर्ट करेंगे। हम्म? तो बाबा लेकिन नेचुरल एक रिजल्ट बताते हैं कि जब आप हैवी हो, भारी हो, है ना, तो फिर आपको नेचुरली ज्यादा मेहनत करनी पड़ेगी। हल्का होने से मेहनत कम हो जाती है, तो ऐसे नेचुरल परिवर्तन होता जाता है। ये दोनों विशेषताएं सदा अटेंशन में रहें। इसको सामने रखते हुए अपनी रिफाइननेस को चेक कर सकते हो। अभी इस समय इस सेकंड पे हम इसको इस पैरामीटर से अपने को चेक करें ना, और फिर इस सेकंड से जो एफर्ट जरूरी है ना वो हम चालू करें।
रिफाइन चीज जास्ती भटकती नहीं है, स्पीड पकड़ लेती है ना। रिफाइन चीज जास्ती भटकती नहीं है, स्पीड पकड़ लेती है। अगर रिफाइन ना होगी, किचड़ा मिक्स होगा, तो स्पीड पकड़ नहीं सकेगी, है ना। अगर पेट्रोल में भी देखें बहुत ज्यादा मिक्सचर है तो फिर ना स्पीड नहीं पकड़ेगा, उसमें कुछ कुछ चलता रहेगा। तो बाबा कहते हैं कि अगर रिफाइन ना होगी, किचड़ा मिक्स होगा तो स्पीड पकड़ नहीं सकेगा, निर्विघ्न चल ना सकेंगे। तो एक तरफ जितना जितना रिफाइन हो रहे हो, दूसरे तरफ उतना ही छोटी छोटी बातें व भूलें व संस्कार जो हैं उनका फाइन भी बढ़ता जा रहा है ना। यहाँ पे क्या होता है कि जितना जितना रिफाइननेस आती जाती है तो उतना अ, अपना छोटा छोटा भी अ, अपना छोटा कोई दाग है ना सोच में, कर्म में, अम, संस्कारों में, वो उतना ज्यादा आत्मा को फील होता है कि देखो ये अम, नहीं होना चाहिए ना। मतलब पहले जब बिल्कुल सो रहे हैं, आत्मा बिल्कुल नींद में है, तो वो क्या क्या करेगी और उसको कभी भी फीलिंग नहीं आएगी कि इसमें कोई महसूसता नहीं आएगी ना। फिर जैसे जैसे स्थिति की रिफाइनमेंट आती है, इम्प्रूवमेंट होती है, स्थिति ऊँची होने लगती है, तो अम, कहाँ तो पीछे दो दो महीने क्या सोच रहे हैं, क्या कर रहे हैं, कोई ध्यान नहीं। और एक भी दिन अगर ज्यादा सोच चली ना, एक भी दिन अगर संकल्प चले, तो उसको आत्मा खुद ही से कैच करेगी कि नहीं ये भी क्यों ना, इसमें भी और रिफाइनमेंट ना। तो बाबा कह रहे हैं कि रिफाइनमेंट बढ़ेगी तो हर एक भूल, हर एक छोटी भी चीज का फाइन बढ़ता जाएगा ना, माना महसूसता बढ़ेगी कि ये अ, यथार्थ नहीं है ना, और महसूसता बढ़ेगी। एक तरफ वो नजारा और दूसरे तरफ रिफाइन होने का नजारा। हम्म, एक तरफ वो नजारा है और दूसरे तरफ रिफाइन होने का नजारा है, दोनों का फोर्स है। अगर रिफाइन नहीं तो फाइन समझो, दोनों साथ साथ नजारे दिखाई दे रहे हैं। बाबा कह रहे हैं कि देखो ये नजारा भी दिखाई दे रहा है कि कैसे तो एक तरफ आत्मा रिफाइनमेंट की तरफ बढ़ रही है और बाहर में जो परिस्थितियाँ हैं, बाहर में जो ड्रामा है वो किस दिशा में जा रहा है है ना, ये भी दिख रहा है। और अंदर में भी एक तरफ जैसे जैसे रिफाइनमेंट की ओर बढ़ रहे हैं तो छोटी छोटी भी जैसे जितना वाइट होता है उतना उस पे कोई छोटा भी डॉट है वो नजर में आएगा ना, वो दिखाई देगा। तो ये दोनों चीजें साथ में हो रही है, दोनों फोर्स साथ में चल रहे हैं कि जितना रिफाइनमेंट करते जा रहे हैं, अपने पे काम करते जा रहे हैं, बाबा के साथ बैठकर आत्मा अपने को देख रही है, तो उतना ज्यादा जो भी अयथार्थ है वो दिखता है, अटेंशन में आता है और फिर निकलता जाता है, है ना, छूटता जाता है, आत्मा उसको छोड़ती जाती है। वो भी अति में जा रहा है और ये भी अति प्रत्यक्ष रूप में दिखाई देता जा रहा है। गुप्त अब प्रख्यात हो रहा है। तो जब दोनों बातें प्रत्यक्ष हों उसी अनुसार ही तो नंबर बनेंगे। अब बाबा कह रहे हैं नंबर कैसे बनते हैं, है ना, नंबर वाइज हो जाता है ड्रामा में। आत्मा सब इक्वल है, सब एक जैसी है, मगर ड्रामा में कैसे जो जितना अपने को अनुभव कर रहा है यथार्थ रीति से उस अनुसार नंबर बन जाते हैं ना। माना कि आत्मा बीज जो है, आत्मा जो बीज है ना, जैसे अभी पहले देखा था ना मध्याजी भव, एक बार हम वो देख रहे थे कि आत्मा बीज ना, तो वो जितना जितना अपने घर में है, बाबा के साथ है, सो उतना उसको एक स्मृति इमर्ज होती है जो आत्मा में अम, बहुत सारे जो क्वालिटीज हैं जो बीज रूप में है वो इमर्ज होते हैं कि देखो सब इक्वल हैं, सब समान हैं, ये वाली क्वालिटीज। और जितना ज्यादा ये ट्रुथ का एक्सपीरियंस होगा उतना ज्यादा ड्रामा में कैसे सब डिफरेंट हैं, कितना ज्यादा नंबर्स हैं, है ना, नंबर वाइज, मतलब ड्रामा में सब लोग नंबर वन नहीं, वन टू थ्री फोर ऐसे ही है ड्रामा में, है ना। कैसे बन रहा है ये? क्योंकि है तो सभी आत्माएँ में सारी क्वालिटीज, मगर उसको हम कॉन्शियसली अनुभव नहीं कर रहे हैं, तो नंबर नीचे ही रहता है ड्रामा के Stage पर। जैसे ऐसे बोलेंगे ना कि जैसे एक क्रिकेट टीम है ना, उसमें सारे जो ग्यारह प्लेयर्स हैं ना, इंटरनेशनल क्रिकेट टीम है और ग्यारह प्लेयर्स हैं, तो ग्यारह के ग्यारह प्लेयर्स को सब कुछ आता होता है। फील्डिंग भी आती है, बैटिंग भी आती है, बॉलिंग भी आती है, विकेट कीपिंग भी आती है ना। ऐसा नहीं है कि जो बॉल बॉल बॉलर्स हैं उनको बैटिंग आती ही नहीं है, उन्होंने कभी बैट छुआ ही नहीं। नहीं, इंटरनेशनल क्रिकेट के Stage पर है, तो हर एक को सब कुछ आता है, लेकिन जिसने जो कॉन्शियसली खेला है ना, जिसने बॉलर ने बॉलिंग की बहुत प्रैक्टिस करी है, तो वो उसमें उसको नंबर वन मिलेगा, नंबर टू मिलेगा, नंबर थ्री, है ना। वहाँ पे फिर वो सेट होगी टीम में कि ये चार ऐसे हैं ना, एक विकेट कीपर होगा। ऐसा नहीं है कि बाकी को आता ही नहीं है, बाकी सबको सब कुछ आता होता है ना। ऐसे ही बैटिंग में भी हम्म, कौन वन जाएगा टू जाएगा, तो किसने कितना कॉन्शियसली, तो सबके अंदर क्रिकेट खेलने की सारी स्किल्स हैं। लेकिन जब वो प्लेग्राउंड पे जाते हैं तो वो किस चीज को प्रैक्टिस करते हैं, उस आधार पे नंबर बन जाता है। हम्म, तो ऐसे ही सब आत्माओं में सारी स्किल्स हैं, सारे टैलेंट्स हैं, सारी क्वालिटीज हैं। माना कि सारी स्किल्स और टैलेंट का मतलब, हम्म, हाँ, सारे स्किल्स और टैलेंट का मतलब है जो क्वालिटीज हैं, टॉलरेंस है ना, अ, समाने की शक्ति, डिटैचमेंट, ये सारी क्वालिटीज हर सोल में है। लेकिन हम प्लेग्राउंड पे आके उसको कितना एक्सपीरियंस कर रहे हैं, तो प्लेग्राउंड is drama. Drama में रहते हुए आत्मा कितना उन क्वालिटीज को एक्सपीरियंस कर रही है, उसमें नंबर्स बन जाते हैं, है ना, उसमें नंबर्स बन जाते हैं। तो जैसे कहा कि बाबा के एक्सपीरियंस में हायरार्की, हाँ बाबा के एक्सपीरियंस में कर कितना हम इधर प्लेग्राउंड पे आके उसको कितना एक्सपीरियंस कर रहे हैं। जैसे हर आत्मा के अंदर ये बीज है कि परमात्मा ही मेरा साथी है ना, इसीलिए जन्म जन्म उसको याद करते हैं। हर आत्मा के अंदर ये स्मृति है, बट अब उसको उस स्मृति को कितना रियल में एक्सपीरियंस कर रहे हैं। एक मिनट, सॉरी। सो इसको बाबा कह रहे हैं कि नंबर वाइज, है ना। तो ये जैसे पहले भी बताया था कि जैसे जैसे हम ट्रुथ को जितना एक्सपीरियंस करते हैं, जो जितना करेगा एक्सपीरियंस, सिर्फ इंटेलेक्चुअली नहीं, है ना। जैसे इंटेलेक्चुअली हमने इसको सुना, एक बुद्धि के स्तर पे हमने सुना कि सब आत्माएँ इक्वल हैं, है ना, सब आत्माएँ लकी हैं, सभी आत्माओं का जो पेरेंट है वो एक ही है। हम्म? तो ये हमने एक सुनी बात, हाँ मुरली में आई है, हमने सुनी। अब मैं आत्मा इसका एक्सपीरियंस नहीं कर रही हूँ, तो ये बात, ये अम, ये जो विवेक की बात है, ये जो लॉजिकल बात है, ये बहुत राइट है। लेकिन when I am not experiencing it, है ना, बाबा के साथ जो योग में हम उसको एक्सपीरियंस नहीं कर रहे हैं, तो क्या होता है कि यही पॉइंट का मिसयूज होगा ना, मिसयूज होगा कि हम बाहर जाएंगे, कभी हम सेंटर पे गए, सब इक्वल है, ये क्यों डिफरेंस क्यों हो रहा है, इसको ज्यादा चांस क्यों मिल रहा है उसको। सो we don't understand कि ड्रामा में सब नंबर वाइज ही चलता है। ड्रामा में सब, तो ड्रामा का क्या नेचर है और आत्मा का ट्रुथ में क्या नेचर है, जितना इसको एक्सपीरियंस करेंगे उतना ही ये ड्रामा का नेचर भी नेचुरली हमको समझ में आएगा, हमको उधर फिर एक्सपेक्टेशंस और जो प्रॉब्लम्स रहती हैं वो नहीं होंगी, है ना। लेकिन अगर सिर्फ बुद्धि के स्तर पे हमने ये बात सुनी कि हाँ हर सोल ऐसी है, तो फिर बार बार हमें ड्रामा के लेवल में हमें वही इक्वालिटी देखने का मन करेगा, है ना। ड्रामा के लेवल में हम चाहेंगे कि परम धाम की जो इक्वालिटी है, परम धाम की जो समानता है, वो मुझे इधर देखनी है, तो और एक्सपेक्टेशंस आएंगी। ज्ञान के पॉइंट का अगर एक्सपीरियंस नहीं है तो ज्ञान के पॉइंट को ही सुनकर पहले से भी ज्यादा और डिजायर्स आएंगे और ज्यादा एक्सपेक्टेशंस आएंगी। तो इसीलिए कहा कि जैसे हाफ नॉलेज is dangerous कहते हैं ना, तो नॉलेज का मतलब ही है अनुभव। हम्म, तो नॉलेज इंटेलेक्चुअली है, अनुभव नहीं है, तो इट इज मोर डेंजरस, और ज्यादा डेंजरस है, क्योंकि हम वो फेयरनेस, हम वो इक्वालिटी यहाँ पे आत्मा सीख करने लगेगी, घर बनाने लगेगी ड्रामा में ना। तो जितना घर का एक्सपीरियंस है, घर के ट्रुथ का है, उतना ही ड्रामा का जो डिफरेंस है वो स्पष्ट रहता है। हम्म, तो इसी को बाबा क्या कह रहे हैं कि अभी नंबर फिक्स होने का समय आ रहा है ना। अभी ये नंबर आएगा क्योंकि घर जाने से पहले एक बार रिजल्ट निकलेगा कि किसने कैसे पढ़ाई पढ़ी। हम पढ़ाई कर रहे हैं ना, अभी कितने लोग सब जो कॉल पे हैं ये पढ़ाई कर रहे हैं, तो सबको एक नंबर मिलेगा, है ना। नंबर कैसे मिलेगा, कोई सर्टिफिकेट नहीं आएगा, लेकिन एक अंदर से एक घर जाने से पहले एक आत्मा को एक्सपीरियंस से, एक अनुभव से पता चलेगा कि मैंने इस पढ़ाई को इतना ही धारण किया, इतना ही मैंने एक्सपीरियंस किया। तो वन से लेके हम्म, सारे नंबर होंगे, वन टू थ्री फोर। तो बाबा क्या कहते हैं कि फर्स्ट टू नंबर्स डिक्लेयर हो चुके हैं ना। फर्स्ट नंबर किसको मिलता है? फर्स्ट और सेकंड नंबर डिक्लेयर हो गया है ना। थर्ड से सबके पास चांस है, है ना। थर्ड फोर्थ फिफ्थ सिक्स, फिर आगे आगे लैक्स और तैतीस करोड़ तक, है ना, थर्टी थ्री करोड़ तक वो सबके पास चांस है। तो फर्स्ट टू नंबर्स कौन से हैं? हम्म?
ना, मम्मा और बाबा के ना। तो बाबा, हाँ, ब्रह्मा बाबा जिसके तन में ही शिव बाबा ने आके पढ़ाई पढ़ाई ना, तो उन्होंने इतनी पढ़ाई करी और फर्स्ट नंबर मिला। इसीलिए वो फिर सतयुग में फर्स्ट पार्ट ओपन होता है ना। और फिर जो सेकंड है मम्मा, फिर उनका भी उनके साथ पार्ट ओपन होता है। और अब जो थर्ड जाएगा, फोर्थ जाएगा, फिफ्थ जिसको नंबर मिलेगा, सिक्स, सेवेंथ, थर्टी थ्री करोड़ तक ना, उसका भी फिर पार्ट वैसे ही प्ले आउट होगा। तो अभी बाबा कहते हैं कि इसलिए दोनों बातें स्पष्ट दिखाई दे रही हैं और दोनों को देखते हुए साक्षी हो हर्षित रहना। खेल भी वही अच्छा लगता है ना, खेल भी वही अच्छा लगता है जिसमें कोई बात की अति होती है। ये बाबा ने कितना अम, रहस्य बताया कि खेल भी हमको कब अच्छा लगता है। एक गेम है जिसमें दो, एक टीम पूरी हावी है दूसरी टीम पर, वो गेम देखने में अच्छा लगता है, भले ही हम जिस टीम को सपोर्ट कर रहे हैं वो क्लियरली जीती हुई है, है ना, क्लियरली जीती हुई है, मैच से पहले से ही हमको पता है, मैच स्टार्ट होता है हमें पता है यही टीम जीतनी है ना, फिर भी हम उसको देखेंगे, कोई देखेगा कोई नहीं भी देखेगा कि अरे ये तो जीते ही हुए हैं ना। मैच देखने में कौन सा मजा आता है जहाँ दोनों तरफ से ना इक्वल पार्टिसिपेशन है, इक्वल ऑपोजिशन है, हाँ उतनी ही अ, मेहनत है। तो बाबा कहते हैं कि खेल भी वही अच्छा लगता है जिसमें कोई बात की अति होती है, वही सीन अति आकर्षण वाली होती है। तो अभी भी ऐसी कश्मकश की सीन चल रही है, देखने में मजा आता है ना, या तरस आता है ना। अभी जो है बाबा कहते हैं ड्रामा में अभी जितनी भी बातें अभी चल रही है ना, ये सब अति में जानी है, एक्सट्रीम पे जानी है ना। नेचर का भी जो हलचल है, प्रकृति का, ये एक्सट्रीम पे जाना है। जो हेल्थ के जो पेपर्स हैं, जो शारीरिक बीमारियाँ हैं अति में, मेंटल प्रॉब्लम्स अति में, ये सारा कुछ अति में जाना है। तो बाबा कहते हैं खेल तो तभी आकर्षण वाला होता है जब एक्सट्रीम पे सब जाने लगता है। हम्म? तो वही सीन अति आकर्षण वाली होती है। और ऐसे ही जो अपने अंदर की जो स्थिति है वो भी अभी एक्सट्रीम ना, बाबा कहते हैं कि अभी इतना मतलब तुमको यहाँ रहते हुए एक्सपीरियंस होगा जैसे बिल्कुल सुहावना समय, कोई दुख का एक्सपीरियंस नहीं, एकदम you know god like state का सारा टाइम एक्सपीरियंस ना। तो इनर ब्यूटी भी और आउटर भी, सर्कमस्टेंसेस सब कुछ ना अपने परिकाष्ठा पे जाने है।
तो एक तरफ को देख खुश होते हैं और दूसरे तरफ को देखकर रहम पड़ता है ना। एक तरफ को देख रहे हैं खुश होते हैं और दूसरे तरफ को देखकर रहम पड़ता है। दोनों का खेल चल रहा है। आज खेल दिखाया कि पर्दे पर क्या चल रहा है ना, पर्दे पर क्या चल रहा है, आज ऐसे खेल दिखाया। वतन से तो बहुत स्पष्ट दिखाई देता है, वतन से तो बहुत स्पष्ट दिखाई देता है। जितना जो ऊंचा होता है उनको स्पष्ट दिखाई देता है। जो नीचे Stage पर पार्टधारी उनको कुछ दिखाई दे सकता है। जो नीचे की Stage पे पार्ट बजा रहे हैं उनको स्पष्ट नहीं दिखाई देता। अभी हम जैसे बहुत ही छोटी सी बात है, लेकिन हम बाहर जाते हैं और कभी रात है कुछ ऐसे है तो बहुत ठंड है यहाँ पे ना, दिल्ली में, नॉर्थ में सब यहाँ बहुत ठंड है। तो जो स्ट्रीट डॉग्स हैं, है ना, स्ट्रीट पे जो भी एनिमल्स रहते हैं, तो रात में कभी जाओ तो इतना उनको ठंड लग रही होती है और वो प्यार से मतलब पास में आते हैं तो सब ऐसे ठिठुर रहे हैं, कांप रहे हैं। तो ना एकदम से ऐसे होता है कि माइंड से आता है कि क्या करें ना, क्या कैसे करें, देखा नहीं जाता और ये सब। बट जैसे सोल ना, सोल की अम, ये जैसे जैसे आत्मा जैसे होश में आती है ना, तो उसको जैसे हर चीज में ये दिखाई देता है कि देखो अभी सब सब घर जाएंगे, अभी ये सारी सोल्स भी कितना मतलब एक्सट्रीम वेदर की कंडीशन में बॉडी के थ्रू गर्मी होती है तो इतनी गर्मी है बेचारे तब भी परेशान, अभी ठंड है तो इतनी, और not just मतलब सिर्फ जानवरों की बात नहीं है, कितने तो अ, सड़कों पे सोते भी हैं रात में, स्टे, स्टेशन पे जाओ तब भी। तो अभी कैसे कैसे सीन्स आने हैं और आ ही रहे हैं, इसमें मैं कंट्रीब्यूशन के लिए क्या कर सकती हूँ, है ना। ये दो मिनट का इतना इमोशनल रिस्पॉन्स, इतना एक इमोशन का अम, जो फवारा उठता है, इससे वास्तव में कुछ होना नहीं है। हम्म, ये जो पिटी की फीलिंग आती है, ये जो बेचारेपन का दूसरे के लिए आता है, इससे कुछ होना नहीं है ना। क्यों? क्योंकि ट्रुथ क्या है कि अभी सब आत्माएं घर जाएंगी ना, बहुत सुकून का, बहुत राहत का सीन है। तो थोड़े समय के लिए हम जितना कर सकते हैं उतना, जिस जो जितना कर सकता है भले करे, लेकिन करने के पीछे जो अम, जो भावनाएं हैं वो if they are overly emotional ना, तो खुद हर बार उसमें हिलेंगे।
अभी तो क्या क्या सीन आएंगे, वो बहुत बारिश होती है, और अभी तो क्या दो सीन देखा, अभी तो देखा ही क्या है ना, दुनिया के कोने कोने में क्या क्या हो रहा है। तो ये जो इमोशंस, माइंड जो एक्सट्रीम पिटी क्रिएट करता है, फिर एक्सट्रीम बेचारापन और मैं क्या कर दूं और ये सब, बट सोल जो है बहुत वाइज है, और सोल विजडम से ना ऊंची स्थिति से पर्दे पर देखती है कि क्या क्या चल रहा है और कितना माइंड के लेवल पर कितना मेरे पास काम है कंट्रीब्यूट करने का, है ना। बाहर में क्या करेंगे, ज्यादा से ज्यादा बिस्किट दिया, दूध दिया, कोई कोई इंसान है उसको कपड़े दिए, ये ये ना। तो वो दायरा जो है वो उसमें कितना कुछ है करने को, और एक, एक जगह भी करने के से सारी प्रॉब्लम तो खत्म नहीं हो जाएगी ना। दस लोगों को, ज्यादा से ज्यादा सौ लोगों को कुछ दिया, प्रॉब्लम तो खत्म नहीं हो जाएगी ना। इतना बड़ा इंडिया है, इतनी सारी चीजें, बट माइंड से हमारे पास कितना कुछ है करने को। मन से हम जितना ऊंची स्थिति से हर आत्मा की सत्यता को देखते हैं, तो उसको उसके पार्ट में जो डिफिकल्टी चल रही है उसको फेस करने की भी उसे शक्ति मिलती है ना। और इवन जानवर भी जो है उनके लिए भी ये करने से उधर भी सोल को एम्पावरमेंट मिलती है ना। तो मेन चीज है जो बाबा कह रहे हैं कि ऊंची स्थिति में रहना, ऊपर से सब कुछ देखना। खेल तो अभी बहुत अति में जाएगा ना, और जा ही रहा है। एक एक की लाइफ में भी बातें हो रही होंगी, एक एक के सीन्स आ रहे होंगे, और बाहर भी कलेक्टिव क्या क्या अभी फर्स्ट जनवरी को ना ऐसी बातें देखते हैं तो एक होता है ना, किसी किसी की पर्सनालिटी होती है तो अंदर में बहुत कुछ आइडेंटिटीज होती हैं सेंसिटिविटी की, इमोशंस की। तो अभी फर्स्ट जनवरी को भी अर्थ क्वेक आया ना जापान वगैरह में, तो ऐसे मन को देख के बहुत ऐसे दुख होता है ना, बहुत ज्यादा। बट इस इससे कोई फायदा तो नहीं है ना, अपना है ना दूसरे का है, किसी का भी नहीं है ना। तो इसीलिए हम ट्रुथ को देखते हैं कि देखो ये सब चीजें आ रही हैं, ये सब बातें आ रही हैं, है ना, कहाँ कहाँ पे कितना पेन का ये सब सीन्स चल रहे हैं, कोई बात नहीं है अभी, हम्म, अभी ये सब होगा ना, मर्ज होगा, सब घर जाएंगे ना। बिगर पिक्चर को हम देखते हैं, बड़े सीन को देखते हैं। तो जितना आत्मा ऊंची स्थिति में है, नॉलेज को यूज करके, विजडम को यूज करके बड़े सीन्स को देखती है, तो मन जो है उसमें सहयोग देता है। और फिर मन वो करता है जो उसके हाथ में है, जो कि है ऊंची स्थिति से साक्षी होकर साकाश देना ना। कहाँ कहाँ हम जाएंगे, कहाँ कहाँ, ये तो दुख के सीन्स तो दुख के पहाड़ बाबा कहते हैं ये तो टूटते ही रहने हैं, है ना। तो लेकिन मन को क्या करना है, Mansa Seva, माइंड से सेवा ना। और ये कैसे होगी, रिफाइंड स्थिति से, मुरली की डेट है बारह छः सेवेंटी टू। ओके, ये आपको अनम्यूट कर दिया है। जी।
ओम शांति दीदी। दीदी आपने कहा कि Mansa Seva करनी है, Mansa Seva कैसे करें?
ओम शांति। Mansa Seva कैसे करें?
जैसे जैसे जापान में अब जैसे भूकंप आ रहा है, हमें उन मतलब आत्माओं के लिए Mansa Seva करनी है, तो उसका क्या मतलब सही ढंग से क्या मेथड है, मतलब किस ढंग से?
हम्म। हम्म।
हम तो अलग अलग चीजें सुनते हैं, अलग अलग करते हैं, मतलब आपके अकॉर्डिंग किस ढंग से कैसे करनी चाहिए?
हम्म। हम्म हम्म हम्म, जी। Mansa Seva, अम, Mansa Seva के लिए ना जो माइंड है, अभी पीछे बाबा ने बहुत अच्छा वर्ड यूज किया था, ईश्वरीय मन ना। तो Mansa Seva एक ऐसे माइंड से हो सकती है जिसमें जब आत्मा की स्थिति ऊँची है, ऊँची माना वो गेम जो ये ड्रामा चल रहा है किसी भी मिनट के लिए है ना, योग की स्थिति में हम्म, जब हमारा बिल्कुल अटेंशन है, तो जो भी मिनट, दो मिनट, तीन मिनट, जब हमको ये ड्रामा कंप्लीटली सिर्फ ड्रामा ही दिखाई देता है, उसमें और कोई एडेड ऊर्जा, फीलिंग उसमें नहीं है, तो वो जो दो तीन भी क्षण है ना, बहुत प्योर जो मिनट है, उस मिनट में नेचुरली माइंड से Mansa Seva ही होती है। हम्म? मैं आत्मा जो इस ड्रामा में, इस शरीर में यहाँ से पार्ट चल रहा है, लेकिन मेरे मन बुद्धि से ना मैं बाबा के साथ हूँ और इस खेल से, इस ड्रामा से इतना उपराम हूँ कि ये मुझे बहुत दूर चल रहा है, एक, एक छोटा सा एक you know मतलब बहुत ही जीरो बिंदी दिखाई दे रहा है ना, देखने वाली बात भी नहीं, एक समझ से ना, समझ से ऐसा अनुभव हो रहा है कि इसका कोई बात की कोई वैल्यू नहीं है। तो ऐसा जब दो तीन मिनट भी होता है, पाँच छह मिनट भी होता है, तो वो जो मिनट है ना जिसमें हम शायद अटेंशन से कहीं जापान या कहीं जा नहीं रहे हैं, लेकिन वो नेचुरली उसी से Mansa Seva होती है। तो जैसे आपने कहा कि वहाँ भूकंप आया है, कैसे करें Mansa Seva, तो Mansa Seva के लिए जितना हम वो जो सीन हुआ है और उसमें जो आम, हानि जो पहुँची है, वो आत्मा को हानि नहीं पहुँची है, वो पार्ट के लेवल पे ना जो एसेंशियल है वो हुआ है, जितना हम इन मन के जो इमोशनल जो फीलिंग्स हैं और रिस्पॉन्स है इसके ऊपर जब जाते हैं, इसके बाहर निकल के इस बड़ी पिक्चर को देखते हैं ना, इस ड्रामा को देखते हैं, जहाँ पे हमें किसी भी आत्मा का ये नहीं लग रहा है कि हानि हुई है। एक बहुत आसान है बुद्धि से कहना कि अरे इनका कुछ बिगड़ थोड़ी रहा है, मैंने ऐसे किया तो इसका थोड़ी कुछ बिगड़ा, ये तो बस एक सीन था। नहीं, अनुभव से है ना, अनुभव से जब मेरे दिल से वो एक्सपीरियंस होता है कि ये आत्माएं सब अनटच्ड है, पार्ट के लेवल पे ये सब चल रहा है, कहाँ कहाँ दुनिया में क्या क्या हो रहा है। जब हम ड्रामा से बिल्कुल ऊपर हैं ना, ड्रामा से लंगर उठाया हुआ है, तो वो ही Mansa Seva है ना। तो माइंड शुभ संकल्प रचेगा इस ड्रामा के प्रति ना, अभी क्या चल रहा है, आने आगे भी क्या आने वाला है, और इन सभी आत्माओं का आगे का क्या पार्ट है, उसके लिए मन जो है शुभ संकल्प रचेगा, किसी को बेचारा नहीं देखेगा ना। तो ये सब है Mansa Seva, ये ही उसकी विधि है। जी। और यहाँ पे भी कि कभी कोई मिस्टेक होती है, एग्जाम्पल क्रोध आना, तो गिल्ट पहले से ज्यादा आता है। हाँ, गिल्ट पहले से ज्यादा क्यों आता है? क्योंकि अभी हमें नॉलेज बहुत स्ट्रांग है, लॉजिक बहुत स्ट्रांग है राइट एंड रॉन्ग का, बट एप्लीकेशन और एक्सपीरियंस नहीं है, तो गिल्ट पहले से भी ज्यादा आता है ना। बट जैसे जैसे हम, जैसे अभी देखिए, अब थोड़ा ही टाइम मुरली सुनने में देते हैं, है ना, और फिर इसको प्रैक्टिस करने में भी थोड़ा टाइम निकालते होंगे दिन भर में, दस मिनट पंद्रह मिनट, है ना, थोड़ा सा फोन पे कोई टाइमर सेट करके या अलार्म सेट करके, है ना, तो दस मिनट पंद्रह मिनट थोड़ा प्रैक्टिस भी करें। तो जो जो हम स्टेप्स ले रहे हैं टुवर्ड्स ट्रुथ, एक जगी हुई आत्मा का नेचर है कि जो हम स्टेप्स ले रहे हैं सत्यता की ओर, उसको सिर्फ उसके प्रति, उसकी नजर में उसको सिर्फ वो दिखेगा और उसके लिए शुक्रिया होगा, उसके लिए अप्रिसिएशन होगा, ना कि जो मैं नहीं कर रहा हूं और ना कि जो मैंने पहले किया। जैसे जैसे आत्मा जागृत होती है ना, तो आत्मा का नेचर है पॉजिटिविटी, पॉजिटिव। हाँ, तो ये पॉजिटिव पर्सपेक्टिव मेरा जितना बढ़ रहा है, देखो ज्ञान लेते रहने लेते रहने से पॉजिटिविटी मतलब ज्ञान तो पॉजिटिव है, मगर सोई हुई आत्मा जब ज्ञान भी ले रही है तो कौन सुन रहा है? आत्मा सोई है, ठीक है। प्योर ज्ञान फिर कौन सुनता है? माइंड सुनता है। और कौन सा माइंड? जो कि पूरा माया के वश में है। तो वो फटाफट ये नोट करता है, मैं ये कर रहा हूँ, ये नहीं कर रहा हूँ, दूसरा ये कर रहा है, दूसरा ये नहीं कर रहा है, ये खुद तो ऐसे कर रहा है। वो फटाफट उसका काम है सिर्फ नोटिंग करते रहना, रिकॉर्ड कीपिंग, है ना। क्योंकि उस रिकॉर्ड कीपिंग से वो गिल्ट क्रिएट कर सकता है, जो उसका नेचर है, माया का जो नेचर है ना, गिल्ट क्रिएट करना, दुखी करना। तो आत्मा is completely from a positive universe. आत्मा की जो दुनिया, देश, काल, सब कुछ पॉजिटिव है। तो एक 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 आधा कदम भी अगर मैं जागृत हुई हूँ तो उस आधी कदम जागृति का ये फल है कि मेरी दृष्टि बहुत पॉजिटिव हो जाएगी। मैं जो कर रही हूँ मेरे को उसके लिए थैंकफुल और उसके लिए मुझे अप्रिसिएशन होगा और उधर ही मैं बढ़ती जाऊंगी। बट कई बार हम देखते हैं, जैसे चार्ली भाई हमेशा कहते हैं कि ब्राह्मणों ने पीएचडी करी है गिल्ट में, <laughs> है ना। वो हमेशा कहते हैं कि पीएचडी, सारे ब्राह्मण पीएचडी कर रहे हैं गिल्ट में। तो ये स्टेटमेंट वैसे तो हंसी की है, लेकिन बहुत गहराई से सोचने वाली बात है कि ब्राह्मण गिल्ट में पीएचडी का मतलब नो एक्सपीरियंस या very less experience, and experience के के लिए कोई स्टेप्स नहीं है, बट ज्ञान को बुद्धि में इकट्ठा करने के लिए और खुद हम सोए रहें इसीलिए गिल्ट है ना। बट जैसे जैसे आत्मा एक एक कदम उठा रही है ना, उसको अपने लिए इतना इतना उसको अप्रिसिएशन रहेगा कि देखो वन वन स्टेप है ना, और वो एक ही स्टेप उसको आगे के लिए। इसीलिए कहा कि देखिए सिक्योर्ड माइंड कैसा होता है, है ना, जगी हुई आत्मा एक आंख भी खोली है तो ग्रेटफुल रहेगी, grateful and finds joy in the little moments, है ना। ग्रेटफुल है, बेस्ट अट्रैक्ट करेगी, लेसन्स देखेगी हमेशा, मैंने क्या सीखा ये देखेगी, है ना। और यदि हम ज्ञान बहुत सुन रहे हैं, अनुभव नहीं कर रहे हैं, माइंड नोटिंग कर रहा है कि मैं तो ये भी नहीं करता, मैं तो दो साल से सुन रहा हूँ फिर भी ये नहीं करती मैं, है ना, तो वो सिर्फ कॉम्प्लिकेसी और पैदा करेगा, कंप्लेंट्स अपने प्रति, अपने पार्ट के लिए, दूसरे के प्रति, दूसरे के पार्ट के लिए, और हमेशा गलतियां ही देखेगा, है ना, गलतियां ही देखेगा। हम्म तो इसीलिए जा, जागृत आत्मा क्या लेसन्स देखती है, क्या सीखा, हम्म, क्या सीख रहे हैं। एक बार एक इसको एक एक क्रिकेटर को हम सुन रहे थे अभी थोड़े दिन पहले, तो उसने कितनी अच्छी बात कही कि मैं ज्यादातर अम, मैं लाइफ में मेरा ये पर्सपेक्टिव रहता है कि I learn, मैं सीखूं, है ना। तो मेरी लाइफ में दो ही तरीके के दिन होते हैं ना, कि एक एक ऐसे दिन होते हैं जहां मैं सीख रहा हूँ, और दूसरे वो दिन होते हैं जहां मैंने जो सीखा है उसको मैं एंजॉय कर रहा हूँ, मतलब मैंने अप्लाई किया और उससे मैं एंजॉय कर रहा हूँ। तो मेरी जीवन is so clear कि मैं यहाँ पे सीखने के लिए हूँ ना। तो कुछ दिन ऐसे होते हैं जहां मैं सीखता हूँ ना। सीखता हूँ का मतलब है कि मुझे आ, कोई गलती हुई है और उसमें भी सीख रहा हूँ, कुछ नहीं आता है तब भी सीख रहा हूँ। तो उसने ये नहीं कहा कि मैं गलती करता रहता हूँ, मैं ये करता रहता हूँ। उसने कहा मैं अपने दिनों को दो ही क्राइटेरिया में रखता हूँ कि आइदर I am learning ना, या तो मैं सीख रहा हूँ, तो आज पूरे दिन में जो हुआ, मान लीजिए आज पूरे दिन में कुछ ऐसी सिचुएशन आ गई, डिफिकल्ट सिचुएशन आ गई, है ना, तो माइंड कहेगा आज तो तुम फेल हो गए, तुमने तो क्रोध कर दिया, आज तो तुमने ऐसे बात कर ली, है ना। बट सोल क्या, क्या किस नजर से देखती है? मैंने सीखा, मैंने सीखा आज कुछ, है ना। ये जो रिस्पॉन्स आया, ये रिएक्शन आया, इससे मैंने अपने पार्ट के रीति से कुछ सीखा। तो दिन के दो ही क्राइटेरिया, या तो मैं कुछ सीख रहा हूँ, या तो मैं जो सीखा हुआ है उसको अप्लाई करके एंजॉय कर रहा हूँ ना। तो कुछ दिन ऐसे आते हैं जहां पे हमने जो बाबा की बात सुनी है, समझी है, अप्लाई करी है, हाँ, कोई सिचुएशन आई, हमने ज्ञान को अप्लाई किया, बड़ी नेचुरली सब इजी हो गया, तो हम उस दिन एंजॉय कर रहे हैं क्या सीखा नो। सो जगी हुई आत्मा के लिए there is only one thing, student, godly student no. तो गिल्ट का मतलब बस यही है कि अभी कुछ नहीं करना, पीछे के ही में ही कुछ, पीछे में जो हो गया है जिसको बदल नहीं सकते उसमें कुछ करेक्शन चाहते रहना। तो ये मन जो है ना आलसी होके ये गिल्ट क्रिएट करता है। सबसे आसान चीज है गिल्ट क्रिएट करना। टेक कंट्रोल, है ना। सोल जगह अभी है मेरे पास, ये मिनट में अभी ये होने में नहीं, फिक्स्ड पार्ट था ड्रामा में, बच गया, खत्म करो, आगे बढ़ो। मुझे एक आया है किसी का कि मुझे बहुत लेट पता चला, काश पहले ज्ञान में आती, ये गिल्ट कई बार आता है, है ना, ऐसे होता है। हाँ, ये गिल्ट भी आता है। एक्चुअली ये गिल्ट नहीं है, ये तो एक शुभ शुभ क्या बोलते हैं, एक शुद्ध प्योर लव होता है कि जब हमें जिस क्षण से भी ज्ञान मिलता है तो लगता है कि हाँ पहले मिला होता, है ना। तो ये कोई गिल्ट नहीं है, ये एक हर एक की एक शुद्ध भावना, शुभ भावना रहती है। और क्या पता पहले, अभी आपका शरीर की आयु जो भी है, क्या पता पहले कभी मिला हो ज्ञान ना पिछले उसमें भी, तो कोई नहीं, गिल्ट की उसमें कोई बात नहीं है। बाबा ने अभी जो आए हैं उनके लिए कितने सारे पॉइंट्स बाबा ने दिए हैं, है ना, कि आदि में जो हुआ है ना, वैसे ही अंत में होगा। तो आदि में इतना पावरफुली बाबा ने सबको अम, सबको जोड़ा और सबके अंदर इतना प्योर नॉलेज दी, तो वही अंत में हो रहा है और आप उस टाइम पे आए हैं ना, एंड के टाइम पे आए हैं जब ज्ञान बिल्कुल रिफाइंड है, बिल्कुल। बहुत पहले आए होते तो नहीं पता था, है ना, बहुत सारी चीजें क्लियर करने में ही चला जाता। तो अच्छा है ना, अच्छा है। और बाबा कहते हैं कि जो लास्ट में आए हैं वो इतने फास्ट जा सकते हैं, उनको विशेष वरदान है ना। तो आपके लिए ये भी ब्लेसिंग है, बाबा ने कहा है हम्म, ना, बाबा ने वरदान दिया है आपको कि बिल्कुल आगे, बहुत आगे जा सकते हैं ना, फास्ट जा सकते हैं, बस अटेंशन रखें। और लास्ट में आने का ये बहुत फायदा होता है कि हमको हमेशा एक लगन होती है कि देखो मुझसे कुछ मिस हुआ, मुझे अटेंशन देना है, है ना। हमने अभी, हम तो बाद में आए हैं, तो ये बहुत जरूरी है। हम्म, जो वो कछुए और खरगोश की है ना, कि वो फिर वो अटेंशन देता है कि देखो मेरे अंदर तो वैसे ही मैं धीरे धीरे ही चलता हूँ, है ना, और मैं तो आया भी लास्ट में हूँ, तो अब मैं नहीं अ, कुछ गड़बड़ अफोर्ड कर सकता। तो ऐसा ध्यान रखते हैं, लगन रहती है। हाँ, तो अच्छा है ये। एक और कमेंट है कि लेकिन लेसन्स के बाद में कर्मातीत की Stage है, वो हमारा फाइनल गोल है। बिल्कुल, है ना, कर्मातीत Stage हमारी फाइनल गोल है, आत्मा की सबसे रियल अवस्था है कर्मातीत अवस्था, जिसको हम ड्रामा के रंगमंच पे रह के इसी सेकंड, जैसे कहा ना, एक मिनट भी इसको अनुभव करें कि फिक्स्ड पार्ट बज रहा है, फिक्स्ड ड्रामा बज रहा है, मैं आत्मा बिल्कुल फ्री, मैं आत्मा जस्ट प्रेजेंट हूँ, मुझ पे कोई इसका सबका प्रभाव नहीं है, है ना। तो इसको अभ्यास, इसको प्रैक्टिस, तो वो हमारा फाइनल Stage ना, वो इमर्ज हो जाती है। अच्छा, एक क्वेश्चन है, हाँ, ऐसा लगता है बार बार कुछ मिस ना हो। बिल्कुल, तो ये आग बहुत जरूरी है, कुछ भी मिस ना हो, कुछ भी मिस ना हो। हम्म? एक क्वेश्चन है कि मन की Stage पर सदा एक बाबा, दूसरा ना कोई, ये प्रोग्रामिंग सदा काल के लिए कैसे हो, इसका प्रोसेस क्या है? इसका प्रोसेस ना ये है कि सदा काल रहे उसके लिए अगर मैं एक मिनट भी कॉन्शियसली जब अटेंशन दे रहा हूँ ना, मैं आत्मा एक मिनट भी कॉन्शियसली अटेंशन दे रही हूँ, तो उस एक मिनट में मन के अंदर बस शुद्ध संकल्प ना, तो जितना जब आत्मा कंट्रोल ले रही है, देखिए ऐसा नॉलेज है लेकिन अनकॉन्शियसली ड्रामा के प्रभाव में बार बार हम जा रहे हैं ना, अटेंशन इतना स्ट्रांग नहीं है, तो जरूरी तो यही है कि पूरे टाइम अटेंशन रहे ना, लेकिन चलिए वो अभी नहीं होता है, तो कम से कम हम दो मिनट डिसाइड करें। जैसे ये क्लास होती है ना, तो ये क्लास मान लीजिए एक घंटे की है, डेढ़ घंटे की है, तो इसमें इसमें हम यूज करें कि बिल्कुल मैं अटेंशन से इसमें एक अपने अंदर एक प्रोग्राम की जस्ट मैं आत्मा हूँ ना, या किसी और टाइम पे, मतलब एक जब हम डिसाइड करें ना, निर्णय लें कि अब I will use focused attention, तो उसमें हम अपने आप को कोई मार्जिन ना दें कि माइंड कहीं और और जाए ना। तो एक घंटा नहीं कर सकते तो दो मिनट, बस दो मिनट के लिए ट्रुथ के संकल्प, सत्य के संकल्प, बस। तो ये जितना रिफाइनमेंट है, जैसे आज भी बाबा ने ना ये बात पे जो अटेंशन डाला है कि क्वांटिटी हम बहुत कर दें, आठ घंटे दस घंटे का प्लान बनाएं, लेकिन उसमें क्वालिटी एक एक परसेंट भी प्योर नहीं है, तो वो बहुत ही मेहनत की प्रोसेस है ना। लेकिन बाबा ने कहा कि क्वांटि क्वालिटी पे आप ध्यान दो, क्वांटिटी पे मत दो। तो हम सबके लिए ये एक रिमाइंडर है कि आप क्वालिटी पे ध्यान दें कि दो मिनट करते हैं, क्वालिटी कैसी है, एक परसेंट भी उसमें ड्रामा का कुछ मिक्स नहीं हो, अनमिक्स्ड हो। तो जब आपका ध्यान क्वालिटी पे है तो जो कहा ना कि वो सदा काल वो अपने आप होगा, क्वांटिटी अपने आप ठीक होगी। But if you make plans की दस घंटे चार घंटे और ऐसे क्वांटिटी के, तो क्वालिटी उसमें बहुत लूज हो जाने का मार्जिन है, और जहां पे क्वालिटी गायब हुई तो कोई फायदा नहीं है फिर, है ना। तो क्वालिटी पे अब ध्यान दें, क्वालिटी की दो मिनट किया, एक मिनट किया, उसमें एक बाबा दूसरा ना कोई, ठीक है। छोड़ो दिन भर में क्या हो रहा है, क्या होता है, उसको थोड़ी देर के लिए उसको साइड में रखो, उस वाले माइंड को वो क्या बोलता है, ठीक है, थोड़ी देर के लिए साइड। मैंने डिसाइड किया पांच मिनट तो अनमिक्स्ड, है ना, अनमिक्स्ड प्योर। तो ऐसे, हाँ, ऐसे ऐसे कलेक्ट करते जाएं, क्वालिटी पे ध्यान देते जाएं, तो वो अपने आप होगा कि सदाकाल। हम्म? हाँ, एक क्वेश्चन है कि जब ड्रामा में खुद को डिफिकल्ट सर्कमस्टेंसेस में पाए, जैसे जैसे अभी किसी क्लोज रिलेटिव ने शरीर छोड़ा, तो मुझे समझ नहीं आ रहा था कि उनकी वाइफ को क्या बोलूं कि उनको थोड़ा बेटर लगे।
हम्म ना। तो अगेन इसमें हम क्या ध्यान देते हैं कि इस ये डिफिकल्ट सर्कमस्टांसेस में ना एकदम से माइंड बोलता है कि अरे ये तो बहुत मुश्किल सिचुएशन में मैं हूँ ना। तो आत्मा याद दिलाती है कि मैं नहीं हूँ, ये पार्ट देखो, ये पार्ट के लिए एक एक सिचुएशन है ना, ये जो अनन्या है इसके लिए एक सिचुएशन आई है जो कि जहाँ पे थोड़ा सा ध्यान देने की बात है। तो उसको मैं नहीं ना, वो मैं नहीं, मैं करके इसको बिल्कुल चेंज। माइंड तुरंत बोलता है अरे मैं मैं इसमें क्या करूँ, मैं क्या बोलूं, मैं तो फंस गई। हाँ नहीं, हाँ ये पार्ट है ड्रामा में, ये पार्ट का कुछ रोल है इसलिए आया। तो पहले तो हम यहाँ पे आत्मा जो है करेक्ट करती है, है ना, माइंड के ये सब भाषा को, माइंड के दृष्टिकोण को, हाँ ये क्या सीमित देख रहा है ना। तो अब जैसे कि पहले तो ये हम खुद फ्री हुए, हम खुद फ्री हुए, हाँ, इससे अब जो स्मृति ना, इस फ्री होने से अब हमारी स्मृति में क्या है कि बाहर जो चल रहा है, है ना, तनु के लेवल तक, अनन्या के लेवल तक, वो एक ड्रामा है ना। ड्रामा सिर्फ अनन्या के ही लेवल तक है, इसके बाहर नहीं है। तो ये सब एक ड्रामा है। इसमें हमारी हमारी विजन बिल्कुल क्लियर है कि देखिए किसी आत्मा ने शरीर छोड़ा है, है ना, वो पार्ट फिनिश हुआ। तो इटर्नल ट्रूथ मैं देख सकती हूँ कि एक आत्मा ने शरीर छोड़ा, उसका पार्ट अब कहीं और स्टार्ट होगा। I can see the eternal truth. और जितना मैं इटर्नल ट्रूथ को एक्सपीरियंस कर रही हूँ, देख रही हूँ ना, तो उतना मुझे ड्रामा में क्या हो रहा है उसके प्रति कंपैशन होगा। एक ज्ञान का हम ऐसे गोला नहीं फेंकेंगे किसी पे कि क्या हो गया भाई, शरीर तो छोड़ा है ना, वो तो सभी को छोड़ना होता है, है ना। तो अंदर में क्या होता है, एक कंपैशन, ड्रामा में जो नंबर वाइज जो सिचुएशंस चल रही हैं उसके लिए उतना ही कंपैशन। तो हम समझ सकते हैं कि डिटैच होके समझ सकते हैं, अटैच होके नहीं, डिटैच होके कि मैं खुद तनु से फ्री हूँ, फिर मैं समझ सकती हूँ कि देखो सिचुएशन में ऐसे में किसी पर आ, ये डिफिकल्ट सिचुएशन है, ऐसे में सबसे ज्यादा जरूरी क्या है कि ये आत्मा ये आत्मा स्टेबल रहे, ये आत्मा एम्पावर्ड रहे, इसके लिए मैं क्या कर सकती हूँ, है ना। इस इस रीति से हम सोचें। अगर हम इस कैरेक्टर से अटैच होकर इस सिचुएशन में एंटर करेंगे, उनको कुछ बोलने के लिए ना, उनको कुछ करने के लिए, तो हम बार बार क्या होगा ना कि ये ये उस स्टोरी को हम पर्सनली लेते रहेंगे, अपना भी कुछ याद आएगा कि मेरे पार्ट में भी ऐसे हुआ था, किसी ने शरीर छोड़ा था, बड़ा वो सब इमोशंस भी मिक्स होंगे। तो फर्स्ट हम अपने कैरेक्टर से अटैच डिटैच होकर, है ना, इसके ऊपर जाके इटर्नल ट्रूथ को देख रहे हैं, इटर्नल ट्रूथ को एक्सपीरियंस कर रहे हैं कि वो सोल भी ना कल्याणकारी ही है, कि वो सोल भी अभी कहीं और पार्ट बजाने गई है, नहीं पता है हमें आगे क्या होना है ना। तो हमारे अंदर फीलिंग्स जो है वो कल्याण की है, स्मृति राइट है तो फीलिंग्स जो है वो ना सद्भावना की है। और इससे फिर जो शब्द जरूरी है ना वो अपने आप ही क्लिक होते हैं, और अपने आप भी क्लिक नहीं होते हैं तो जस्ट बी प्रेजेंट, जस्ट पहली बात तो वो क्लिक होंगे ही होंगे। आप उस स्थिति से जो शब्द बोलेंगे उनको राहत देने के ही होंगे, क्योंकि इसमें मेन क्या है, सोल की एम्पावरमेंट ना। तो उस सोल को भी जिससे आप बात कर रहे हैं उसका भी कंपैशनेटली हम क्या देखते हैं कि वो भी कोई विक्टिम नहीं है, बेचारा नहीं है, है ना, मालिक है। और ड्रामा का तो नियम ही है कि the show must go on, show चलेगा, सब कर लेंगे, सब सोल सब इंडिपेंडेंट है। तो इस उसको उस ट्रुथ की नजर से फिर शब्द अपने आप निकलेंगे और वो राइट ही होंगे, है ना। और उनसे सामने वाला जो है वो बहुत ही वो अपनी उसकी सिक्योरिटी ही जगेगी ना। सामने वाले के प्रति हम बेचारे वाली दृष्टि लेके कुछ बोलेंगे तो वो फिर और दुख में जाएगा, बट हम सोल को उसके इस पार्ट से, इस सीन से भी लिबरेट करने के इंस्ट्रूमेंट बन जाएंगे ना, जितना हम खुद इस कैरेक्टर से डिटैच होके ट्रुथ को देख के, बड़ी पिक्चर को देख के। और यही ड्रामा का रूल है कि सब कुछ कल्याणकारी ही होता है। ऐसे ट्रुथ के संकल्प मीन्स स्वमान, बाबा की महिमा, मुरली के पॉइंट्स। हाँ, ट्रुथ के संकल्प मतलब आत्मा ना, आत्मा का घर, बाबा, और ये जो चल रहा है चौबीस सौ चौबीस घंटे, ये एक ड्रामा है, ये है ट्रुथ, ये सब ट्रुथ है ना। तो हर स्वमान ट्रुथ ही है। मुझे बनना है ये स्वमान तो ये सत्य नहीं है ना, ये ट्रुथ नहीं है। हर स्वमान जो है वो ट्रुथ है, आत्मा का ट्रुथ है, नेचुरल नेचर है। हाँ, एक क्वेश्चन है कि how do I come to know that I am doing yoga correctly, what is the check point? Check point है कि बाबा ने कहा ना कि क्वालिटी, क्वालिटी, अ, बढ़ेगी ना, क्वालिटी में रिफाइनमेंट आएगी और क्वांटिटी कम होती जाएगी। योग की क्वांटिटी नहीं कम होगी, मन के जो संकल्प हैं इसकी क्वांटिटी कम होगी। कोई डिसीजन लेना है, कितना ज्यादा हम ये करूं वो करूं, इन सब में कम होगा। और मेन जो पॉइंट है, है ना, मेन जो पॉइंट है कि योग हमारा करेक्टली हम कर रहे हैं, उसका एक मेन चेकिंग पॉइंट है ग्रेटफुलनेस, है ना, शुक्राना। ड्रामा में जो चल रहा है उसके लिए एक्सेप्टेंस, स्वीकारिति और शुक्राना, ग्रेटिट्यूड, थैंकफुल भाव, ये दोनों। और कुछ भी ऊपर नीचे का आता है उसके लिए यही एक अपने आप से दिल बोलता है कि चलो ये भी एक लेसन है, ये लेसन मुझे आगे कहीं हेल्प करने वाला है इसलिए ये अभी आया है ना, ये भी एक लेसन है। इस तरीके से, हम्म, इस तरीके से योग करेक्टली हो रहा है, एक्सेप्टेंस बढ़ेगी। हर सिचुएशन जो बाहर आ रही है, हर सीन जो ये पार्ट भी प्ले कर रहा है, एक्सेप्टेंस ना। जी, वरदान भी आत्मा के ओरिजिनल, ओरिजिनल स्टेट को ही एरो करते हैं, उसकी तरफ ही इशारा देते हैं, है ना। जी, आप शेयर करेंगे तनु बहन, क्या एक्सपीरियंस हुआ? Do you want to share? हर एक जो बाबा की मुरली का पॉइंट है वो आत्मा के ट्रुथ की तरफ इशारा कर रहा है।
हेलो दीदी, आपको आवाज आ रही है मेरी?
जी जी जी।
हाँ जी, कल ऐसे ही एक्चुअली किसी फैमिली मेंबर ने काफी कुछ बुरा भला मुझे बोल दिया, मतलब ऐसे ही उनके पार्ट में होगा। और अब ये क्या है ना कि अ, पहले भी बोला था, लेकिन अ, पहले मैं कैसे, मेरा पॉइंट ऑफ व्यू था ना कि मैं बहुत दिल पे ले लेती थी, अरे इन्होंने मुझे ऐसा क्यों बोला, और बहुत सोचती रहती थी इस बारे में, और मुझे और बुरा हो लगता था, गिल्ट फील होता था, और मेरी मतलब गलती भी नहीं होती थी फिर भी जाके ना सॉरी मैं खुद से बोल देती थी कि भाई अ, मतलब बहुत ही बुरा लगता था और अपने आप पे लगता था कि अरे ऐसे क्यों बोला, वैसे क्यों बोला, दिमाग में इतने चलती रहती थी बातें।
हम्म। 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 हम्म।
लेकिन कल मैंने क्या हुआ ना कि कैसे बु- बुरा भला बोल के गए, लेकिन मुझे लगा कि चलो अच्छा हुआ जैसा भी बोला, मतलब ज- मैंने ऐसा मन में सोचा कि क्योंकि अम, ना एक डिटैचमेंट की सेंस से मैंने देखा डिटैच होके कि भाई चलो अच्छा है, धीरे धीरे जो ये पास के अ, संबंध हैं जिनसे मैं अपने आप को जान रही थी, वो धीरे धीरे अ, अपने आप ही मुझे डिटैचमेंट की तरफ लेके जा रहे हैं।
हम्म। हम्म।
तो जो मैंने अ, कुछ रिलेशन से बहुत ज्यादा अटैचमेंट एक अपनी आइडेंटिटी बना रखी थी, वो अ, मुझे अ, उनसे डिटैच करने में और ये इंस्टेंस जो है हेल्प कर रहे हैं। तो ये जो है कि मैं इतना उल्टा अच्छा फील कर रही थी कि चलो ऐसे ऐसे इंस्टेंसेस होते रहें तो अच्छा है, मैं और और ना अम, उसकी तरफ जा रही हूँ कि आ, मुझे पहले मैं सोचती थी मैं इन पे इतनी डिपेंडेंट हूँ, हाय इन्होंने मुझे कुछ बोल दिया तो मुझे कितना बुरा लगता है, और कल पहली बार मुझे बुरा ही नहीं लग रहा था, उल्टा मुझे लग रहा था कि चलो अच्छा हुआ आ, बोला, क्योंकि मेरा जो आ, था ना कि मैं इतना डिपेंडेंसी थी, तो मुझे अब बड़ा इंडिपेंडेंट फील होता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
मुझे लगता है कि मेरा जो मूड है वो अब मेरे हाथ में है, किसी और के आ, हाथ में नहीं है कि कोई मुझे बोल के चला जाए तो मुझे बुरा लगेगा।
हम्म।
तो मुझे कल अ, बहुत ही एक सेंस ऑफ इंडिपेंडेंस फील हो रही थी कि चलो मैंने बिल्कुल दिल पे नहीं लिया। मैं मैंने जो सारी मुरली की लाइंस थी कि ड्रामा में है तो उन्होंने ऐसे बोला, हर चीज अल्टीमेटली मुझे बाबा की तरफ लेके जा रही है, मेरे धीरे धीरे बॉन्ड्स अगर टूटते भी हैं तो वो अच्छे के लिए ही है कि मतलब मेरे खुद की पर्सनल डेवलपमेंट के लिए ही हो रहा है जो हो रहा है।
हम्म।
तो मुझे बड़ी अच्छी एक पॉजिटिव फीलिंग आई और मैं उस बुरे इंस्टेंस के लिए भी एक्चुअली ग्रेटफुल फील कर रही थी कि चलो अच्छा है हुआ कि जो मेरा था ना वहम कि देखो इनके बिना तो मैं कुछ कर नहीं सकती, वो चीज जाती हुई नजर आई मुझे।
हम्म। वही। <laughs> हम्म। बहुत ही वंडरफुल। और यहाँ पे जो सिस्टर ने शेयर किया है ना, एग्जैक्टली यही चीज है कि ये एक मेंटल कमेंट्री की तरह नहीं शुरू होता है। जैसे हम ट्रुथ की तरफ बढ़ रहे हैं ना, तो ये उस समय उनको एक तोते की तरह रटना नहीं पड़ा कि चलो ये ड्रामा में है, मेरे लिए अच्छा ही हो रहा है। वो नेचुरली आवाज ही यही आती है। जैसे आत्मा की आ, बुद्धि की आँख खुल रही है, तो खुली हुई आँख से वो दिखाई उसको यही देता है। हम्म, तो ये ये एक बहुत अच्छा पॉइंट है कि it is just very naturally यही मन के स्क्रीन पे भी आता है, यही बुद्धि से यही उसको दिखाई देता है कि देखो मेरा वहम भी टूटा, चलो बहुत अच्छी बात है, उसको मतलब और ही अच्छा लगेगा। पहले क्या होता है कि जब कोई बहुत ऐसे दर्दनाक बात आती है तो दूसरे वाला भी गलत लगता है और ब्लेम होता है, अपना भी लगता है, फिर मैंने क्या कर दिया। उस हर चीज के प्रति एक ये रहता है कि ये क्यों हुआ, है ना, आखिर ये क्यों हुआ, कैसे हो गया, है ना। और अभी जैसे उन्होंने शेयर किया कि वो नेचुरली, हाँ, और कितना अच्छा है कि मुरली सुनते जा रहे हैं, प्रैक्टिस करते जा रहे हैं, तो कितनी कितना इजीली हर लाइफ की सिचुएशन गिफ्ट की तरह ही लगती है, चाहे वो कैसी भी हो ना। तो इट इज नॉट जस्ट एक इंटेलेक्चुअल वो उसका ना रटने का। <laughs> हाँ? जी, और वो बहुत अच्छा है। अम, <laughs> भाई ने शेयर किया है कि सेम सीन पे ऑपोजिट हुआ, कल एक फैमिली मेंबर ने बुरा भला बोला और साइलेंस की शक्ति। कल whole day I didn't reply but today morning <laughs> कुछ ब्लास्ट हो गया, स्मॉल स्मॉल प्रोवोकेशन से कुछ ब्लास्ट हुआ। हम्म, ऐसे भी हो जाता है ना। तो कोई नहीं, I have ये लर्निंग एक सीन आया ना, एक एक ये भी एक लर्निंग का सीन आया कि अभी भी कौन सा कुछ आइडेंटिटी है जो कि इस तरीके से टूटनी थी। बट ये अच्छा है कि कल पूरे दिन, है ना, कल पूरे दिन कैसे हमने उस पे काम किया। और शायद ऐसा होगा कि हमने साइलेंस शब्दों का रखा है ना, लिप्स का रखा, लेकिन अंदर में कुछ ना कुछ पक रहा था ना। तो वो एक स्ट्रॉन्ग आइडेंटिटी जो है वो अंदर में फिर भी ना संकल्प कर रही थी, क्वेश्चंस कर रही थी। हम्म, तो धीरे धीरे फिर वो भी देखते जाएँगे, उसको भी देखेंगे, है ना, बाबा के साथ बैठ के ना, इसको भी हम देखेंगे कि देखो माइंड अभी भी क्या क्या शब्द तो बोल तो कुछ नहीं रहा है, है ना, मन वर्ड से बिल्कुल चुप है, लेकिन अभी इसका कुछ कुछ मन का बोलना चल रहा है जो कि ना, जिसको भी हम देख सकते हैं ट्रुथ की लाइट में। हाँ ना, our, our conditioning is for all challenging things. We mostly say why me, no, but for all good things we never say why me. Yeah. <laughs> No, right. तो चलिए बहुत अच्छा है। हम्म, इसके लिए हमारे लिए सबसे अच्छा जो आज का पॉइंट रहा ना, वो यही है कि क्वालिटी को बढ़ाएँ ना, क्वालिटी को बढ़ाते जाएँ। हम्म।